बिस्मिल्लाहिर रहमानिर्रहीम। 3 qabron ki ek ajeeb kahani. काहिरा में एक ऊंची पहाड़ी पर एक शख्स ने 3 कब्रें देखी जो कि एक ही लाइन में बनी हुई थी और बिल्कुल हूबहू एक जैसी थी, मगर उनकी खासियत ये थी कि तीनों कब्रों पर अलग-अलग आसार लिखे थे। पहले कब्र पर लिखा था, वो शख्स अपनी जिंदगी में क्या लज्जत कर पाएगा जो ये बात जानता हो कि अल्लाह ताला उससे जरूर हिसाब लेगा। उसने जो अल्लाह के बंदों के साथ नाइंसाफियां की हैं उसका बदला लेगा और जो उसने बंदों के साथ भलाई की है उसकी उसे जजा मिलेगी। दूसरी कब्र पर लिखा था कि वो शख्स क्या हासिल कर पाएगा जो ये जानता हो कि उसकी मौत एक दिन अचानक आ जाएगी और वो कुछ भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि मौत बरहक है और वो उसका मजा चखेगा। तीसरी कब्र पर लिखा था कि वो शख्स जिंदगी के मजे कैसे लूटेगा जिसका रुख एक ऐसी मंजिल की तरफ है जिस पर पहुंचना जवानों को बूढ़ा कर देता है और चेहरों के नक्शे मिटा देता है और उसके जोड़-जोड़ को कमजोर कर देता है। वो तीनों कब्रें एक ऊंची पहाड़ी पर मौजूद थीं। जब उस शख्स ने तीनों कब्रों को देखा और उन आसार को पढ़ा जो उन तीनों कब्रों पर बड़ी खूबसूरती के साथ लिखे थे, तो उन कब्रों का राज जानने के लिए वो शख्स करीब की बस्ती में पहुंचा और उसने एक बुजुर्ग शख्स से उन तीनों कब्रों के बारे में पूछा। तो बुजुर्ग ने जवाब दिया कि ये 3 कब्रें 3 सगे भाइयों की है। उस शख्स ने मालूम किया कि जो आसार उन 3 कब्रों पर लिखे हैं उसका क्या मतलब है। तब उस बुजुर्ग शख्स ने कहा, ये आसार जो आप देखकर आए हैं वो उन तीनों भाइयों की गुजरी हुई जिंदगी की वसीयत है। उस शख्स की उन तीनों कब्रों के राज जानने के लिए दिलचस्पी और बढ़ गई और वो उस बूढ़े शख्स को कहने लगा कि आप उन तीनों भाइयों और उनकी वसीयत के बारे में मुझे तफसील से बताइए। तो उस बुजुर्ग शख्स ने कहा कि ये 3 भाई थे। बड़ा भाई एक बादशाह के यहाँ एक बड़ा ओहदेदार था जो शहरों और लश्करों के इंतजाम पर मामूल था और वो बादशाह के साथ रहा करता था। दूसरा भाई ताजिर था और तीसरा भाई इबादत गुजार था जिसने इबादत करने में अपनी पूरी जिंदगी गुजार दी। जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसके दोनों बड़े भाई उसके करीब आए और बड़े भाई ने कहा, ऐ मेरे भाई, तुम्हें अगर कोई वसीयत करनी है तो मुझको बताओ, मैं उसको पूरा करूंगा। उस इबादत गुजार भाई ने कहा कि मैं क्या वसीयत करूं? अल्लाह की कसम मेरे पास कोई माल नहीं है जो मैं वसीयत कर सकूं, ना मेरा किसी पर कर्ज है और ना ही मुझ पर किसी का कर्ज है। दूसरे ताजिर भाई ने कहा कि ऐ मेरे भाई, मेरा जो कुछ भी माल है वो सब तुम्हारे सामने है, जिसका तुम जो चाहो वो करो, जो दिल चाहे वो वसीयत करो। अगर तुम्हारे दिल में कोई भलाई का अरमान रह गया हो जो माल की वजह से पूरा ना हुआ हो। अपने भाई की ये बात सुनकर उसने अपना रुख मोड़ लिया और अपने भाइयों से कहा कि मुझे तुम्हारे माल की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं तुमसे एक वादा लेना चाहता हूँ जिसकी तुम वादा खिलाफी ना करोगे। तो उन दोनों भाइयों ने कहा कि हम वादा करते हैं, तुम जो कुछ कहोगे उसे हम पूरा करेंगे।
तब उस इबादत गुजार भाई ने कहा, जब मैं मर जाऊं तो तुम मुझको एक ऊंची जगह पर दफन कर देना और मेरी कब्र पर लिख देना कि जिंदगी से वो शख्स क्या लज्जत हासिल कर पाएगा जो ये जानता हो कि अल्लाह ताला उसे जरूर सवाल जवाब करेगा और उसके बंदों के साथ की जाने वाली नाइंसाफियों का बदला लेगा और उसने जो भलाई की है उसकी वो जजा देगा। और जब ये काम कर लो तो तुम रोजाना तीन दिन मेरी कब्र पर आना, शायद तुम्हें नसीहत नसीब हो। उन्होंने उसकी मौत के बाद ऐसा ही किया। उसका बड़ा भाई रोजाना कब्र पर आता था और बहुत रोता था, चिल्लाता था। फिर वो तीसरे दिन आया और कब्र पर जाकर बहुत रोया। उसके बाद वो वहां से जाने लगा तो अचानक कब्र के अंदर से जोरदार धमाके की आवाज आई। वो ये आवाज सुनकर खौफजदा हो गया और वहां से फौरन अपने घर आ गया। रात को उसने अपने भाई को ख्वाब में देखा और उससे पूछा, ऐ मेरे भाई, जो तुम्हारी कब्र के अंदर आवाज हुई थी वो क्या थी? उसके भाई ने जवाब दिया कि वो आवाज एक हथौड़े की थी। मुझसे कब्र में कहा गया कि तूने मजलूम को देखा मगर फिर भी तूने उसकी कोई मदद नहीं की। ये बात सुनकर उसकी आंख खुल गई और वो गमजदा हो गया। उसने सुबह को अपने भाई को बुलाया और उसने सारा किस्सा अपने भाई को सुना दिया और उससे कहा, मेरे भाई ने जो नसीहत अपने कब्र पर लिखवाई थी उसका मकसद मुझको नसीहत करनी थी और मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ कि मैं आज से सब कुछ छोड़ता हूँ और अब मैं अपनी बाकी जिंदगी अल्लाह की राह में लगाता हूँ। और वो सब कुछ छोड़कर शहराओं में चला गया और भेड़ बकरियां चराने वाले लोगों में रहने लगा। जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो चरवाहों ने आकर उसके भाई को खबर दी। खबर मिलते ही उसका ताजिर भाई चरवाहों के साथ चला गया और अपने भाई को अपने साथ ले आया और अपने भाई से कहा कि अगर आपको कोई वसीयत करनी है तो कहो, उसको मैं पूरा करूंगा। उसके भाई ने कहा कि मैं क्या वसीयत करूं, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, लेकिन तुमसे एक वादा चाहता हूं जिसे तुम पूरा करना। उसने कहा, जब मैं मर जाऊं तो मेरी कब्र भी मेरे भाई के पास बनवा देना और मेरी कब्र पर लिख देना कि क्या लज्जत पाएगा वो आदमी जो यकीन रखता हो इस बात पर कि मौत उसको अचानक आ जाएगी, उसकी सारी शोहरत वो छीन लेगी और उस घर में वो ले जाएगी जिसका वो मुस्तहिक है। और मेरे भाई, तुम मेरी कब्र पर आते रहना, शायद तुम्हें भी कुछ नसीहत मिले और मेरे लिए दुआ करना कि अल्लाह मुझ पर रहम फरमाए। जब वो मर गया तो उसके भाई ने उसकी वसीयत के मुताबिक ऐसा ही किया। वो उसकी कब्र पर रोज जाता था और उसके लिए रो रो कर दुआ मांगता था। जब वो तीसरे दिन कब्र पर आया तो कब्र पर बहुत देर तक रोता रहा और अपने भाई के लिए दुआ मांगता रहा। और जब उठकर वापस जाने लगा तभी उसने अचानक कब्र के अंदर आवाज सुनी और वो उस आवाज को सुनकर बेचैन हो गया। फिर वो फौरन वहां से अपने घर वापस आ गया। रात को उसने ख्वाब में अपने भाई को देखा, उसके चेहरे पर परेशानी और खौफ झलक रहा था। उसने कहा, भाई मैं बहुत मुसीबत में हूं। तो मैंने कहा, भाई मेरा क्या होगा? तो उसने जवाब दिया, जिसने दुनिया में आखिरत के लिए जो कुछ नेकियां की है वो देख लेगा सुबह को।
जब वो उठा तो उसने सबसे पहले अपनी सारी जायदाद बांट दी और माल लोगों में तकसीम कर दिया और वो अल्लाह की इबादत में लग गया। जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसने अपने बड़े बेटे को बुलाया और अपने बेटे से कहा कि जब मैं मर जाऊं तो मेरी कब्र मेरे भाइयों के पास ही बनाना और मेरी कब्र पर लिख देना कि कैसे मजे लूटेगा वो आदमी जिसका रुख ऐसी मंजिल की तरफ है जहां तक पहुंचना जवानों को बूढ़ा कर देता है, जो चेहरे के नक्शों को मिटा देता है और उसके जोड़ जोड़ को कमजोर कर देता है। मुझे दफनाने के बाद मेरी कब्र पर आते रहना, शायद तुम्हें कोई नसीहत मिले। बेटे ने अपने वालिद के मरने के बाद ऐसा ही किया। रात को उसने अपने वालिद को ख्वाब में देखा। वो कह रहे थे, बेटा मौत करीब है, आखिरत के सफर की तैयारी कर लो, अपना सामान बांध लो, जिस घर से तुम्हें निकलना है उस घर की तरफ जहां तुम्हें जाना है। सुबह को उसने अपने ख्वाब के बारे में किसी को बताया और फिर वो मर गया। ये कहकर बूढ़ा खामोश हो गया। दोस्तों, ये 3 qabron ka waqia आपने सुना, इस वाक़े से हम सबको नसीहत लेनी चाहिए। इसका मकसद ये है कि अल्लाह ताला हम सबको खबरदार करता है कि ए लोगों, मरने के बाद तुम्हारे साथ क्या होगा। तुम दुनिया में अपना माल जमा करते हो, मगर मरने के बाद तुम्हारे अच्छे अमाल ही काम आएंगे। तुम्हारे अमाल का ही हिसाब होगा, तो तुम अभी से ही तैयारी कर लो। दुनिया के ऐसो आराम से निकलो और सीधी राह पर आ जाओ। अल्लाह ताला हम सबको सीधी राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।